हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे NCERT class tenth maths exercise 8.3। Exercise 8.3 में कुछ फॉर्मूले यूज हैं जो कि इस प्रकार हैं, जैसे कि साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है। कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है। Tan 90 minus theta cot theta, cot 90 minus theta tan theta, cosec 90 minus theta sec theta और sec 90 minus theta cosec theta. क्या दिए हुए हैं, साइन कॉज हो रहा है, कॉस साइन हो रहा है, टेन कॉट हो रहा है, कॉट टेन हो रहा है, कॉसेक सेक हो रहा है और सेक कॉसेक में चेंज हो रहा है, सेक कॉसेक में चेंज हो रहा है। ये सारे फॉर्मूले जो हैं EXERCISE 8.3 में यूज होंगे, ठीक है। क्वेश्चन वन का फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, कह रहे हैं कि साइन 18 और अपॉन में कॉस 72, इसकी वैल्यू निकालो। इसकी वैल्यू कैसे हम लोग निकालेंगे, इन्हीं फॉर्मूलों का यूज़ करके इसकी वैल्यू हम लोग फाइंड करेंगे। यहाँ पर देखो साइन है और यहाँ पर कॉज है, हम किसी एक की वैल्यू को चेंज कर लेंगे और क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे। अच्छा, यहाँ पर जैसे साइन दिया हुआ है तो साइन का फॉर्मूला हम लोगों ने क्या पढ़ा कि साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है। साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है। अच्छा, यहाँ साइन 18 दिया हुआ है तो इसको हम कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं कि साइन 18 को हम ये भी तो लिख सकते हैं कि साइन 90 माइनस 72, इस 18 की जगह पर इस 18 को हम 90 माइनस 72 लिख सकते हैं। 90 से 72 अगर सबट्रैक्ट होगा तो 18 ही तो बचेगा। साइन इसी तरीके से यहीं पर है, बाकी 18 की जगह पर हमने 90 माइनस 72 लिख लिया। और नीचे क्या दिया है, नीचे नीचे जो है कॉस 72 पहले से दिया हुआ है, ठीक है। अब क्या हमें मिला, अब साइन 90 माइनस थीटा, अभी हमने क्या बोला, क्या होता है, यहाँ पर जो फॉर्मूला लिखा है, क्या लिखा है, साइन 90 माइनस थीटा क्या हो गया, कॉस थीटा। तो यहाँ पर क्या दिख रहा है, sine 90 minus theta cos theta हो जाएगा। तो ये थीटा की जगह पर है, तो अब इस पूरी वैल्यू की जगह पर हम पुट कर सकते हैं कॉस 72। अब थीटा की जगह क्या है, 72, तो साइन 90 माइनस थीटा चेंज होके कॉस थीटा हो गया, तो साइन 90 माइनस 72 कॉस 72 और नीचे कॉस 72 पहले से ही दिया है, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो क्या मिलेगा, 1। यही हमारा आंसर।
इसके बाद इसका सेकंड क्वेश्चन है टेन ट्वेंटी सिक्स अपॉन में कॉट सिक्सटी फोर। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, बस इसी तरीके से सॉल्व करेंगे जैसे कि अभी पहला क्वेश्चन हम लोगों ने किया। अच्छा, टेन ट्वेंटी सिक्स से नीचे कॉट है तो ऐसा करते हैं हम लोग टेन की जगह पर कुछ चेंज करके देखते हैं। टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा होता है। अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा होता है। तो हम क्या करेंगे, टेन की जो वैल्यू है, जो यहाँ पर वैल्यू दिख रही है, ये टेन ट्वेंटी सिक्स दिख रहा है ना, तो ऐसा करते हैं इसको हम इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं। इस ट्वेंटी सिक्स को हम लिख सकते हैं नाइन्टी माइनस सिक्सटी फोर। भाई नाइन्टी से अगर सिक्सटी फोर सबट्रैक्ट करेंगे क्या मिलेगा, ट्वेंटी सिक्स ही मिलेगा। तो टेन टेन ही है, सिर्फ ट्वेंटी सिक्स की जगह पर हमने लिख लिया नाइन्टी माइनस सिक्सटी फोर और नीचे जो दी, दिया हुआ है क्या दिया हुआ है, कॉट सिक्सटी फोर, इसी तरीके से लिखा रहने दो। और हम लोगों ने अभी पढ़ा कि टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा होता है। तो टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या हो जाएगा, कॉट थीटा हो जाएगा। तो इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं टेन नाइन्टी माइनस थीटा मतलब कॉट थीटा, और थीटा की जगह पर क्या दिख रहा है सिक्सटी फोर, तो कॉट सिक्सटी फोर और नीचे कॉट सिक्सटी फोर पहले से ही दिया हुआ है। हमने क्या किया, tan ninety minus theta apply किया और वो होता क्या है, कॉट थीटा होता है। तो टेन नाइन्टी माइनस थीटा और थीटा की जगह क्या है सिक्सटी फोर, तो कॉट सिक्सटी फोर हो जाएगा। ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, क्या मिलेगा हमें वन, यही हमारा आंसर। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है cos forty eight minus sine forty two, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखते हैं। इसमें किसी एक की वैल्यू चेंज कर लो, या तो कॉज की चेंज कर लो या तो साइन की चेंज कर लो। अच्छा, अगर हम कॉज को देखते हैं तो कॉज यहाँ लिखा हुआ है ना, और 48 जो लिखा है ना इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं 90 माइनस फोर्टी टू। नाइन्टी से अगर 42 सबट्रैक्ट करेंगे तो कितना मिलेगा, 48 ही मिलेगा। तो हमने कॉज को ऐसे ही रखा, सिर्फ 48 को चेंज कर लिया, 90 माइनस फोर्टी टू हमने कर लिया और इस वैल्यू में कोई चेंज नहीं किया, सिर्फ साइन 42 उसी तरीके से लिखा रहने दिया। अच्छा, कॉज 90 माइनस थीटा क्या होता है, हमने पढ़ा है कि कॉज 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है। तो बस ये सॉल्व हो गया क्वेश्चन। तो cos 90 minus theta sine theta और माइनस साइन 42 इधर पहले से ही दिया हुआ है। अब साइन एक वैल्यू प्लस की है और एक वैल्यू माइनस की है, दोनों आपस में सबट्रैक्ट हो जाएंगे, क्या मिलेगा हमें जीरो। इसका फोर्थ क्वेश्चन अब दिया हुआ है। फोर्थ क्वेश्चन क्या है हमारा, फोर्थ क्वेश्चन है हमारा cosec thirty one degree minus sec fifty nine degree. इसको सॉल्व करना है। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे अभी बाकी क्वेश्चन सॉल्व किए उसी तरीके से इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। अच्छा, कॉसेक दिया है और सेक दिया, किसी एक की वैल्यू चेंज कर लेते हैं जैसे कि पिछले क्वेश्चन में हम लोगों ने किया। कॉसेक है, कॉसेक को ये भी तो लिख सकते हैं जैसे कॉसेक 90 माइनस थीटा होता क्या है, कॉसेक 90 माइनस थीटा क्या होता है, सेक थीटा ही होता है। तो बस इसी फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर किसी एक की वैल्यू चेंज कर लेते हैं, जैसे यहाँ 31 दिया है तो 31 को हम 90 माइनस 51 लिख सकते हैं। कॉसेक को इसी तरीके से रहने दो, बस 31 की जगह पर क्या लिख लो, 90 माइनस 59। 90 से अगर 59 सबट्रैक्ट करेंगे तो कितना मिलेगा, 31 ही मिलेगा। और आगे जो है माइनस सेक 59 दिया ही है, इसमें कोई चेंज नहीं करेंगे, सिर्फ एक की वैल्यू हम चेंज किया करेंगे। अब कॉसेक 90 माइनस थीटा, अभी हमने ऊपर देखा कि कॉसेक 90 माइनस थीटा क्या होता है, सेक थीटा होता है। तो कॉसेक 90 माइनस 59 क्या हो जाएगा, सेक 59, और माइनस इधर सेक 59 पहले से ही दिया हुआ है। अब ये वैल्यू माइनस की, ये वैल्यू प्लस की, दोनों आपस में सबट्रैक्ट हो जाएंगी, क्या मिल जाएगा हमें, जीरो। इस तरीके से ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ है, सो that, पहला क्वेश्चन है tan forty eight, tan twenty three, tan forty two, tan sixty seven equals to one. क्या क्वेश्चन दिया हुआ है हम लिख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है सेकंड का फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, कहना है tan forty eight into tan twenty three into tan forty two into tan tan sixty seven equals to one. ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ये हमारा एल एच एस दिया हुआ है और आर एच एस में वैल्यू क्या है, वन है, मतलब इस वैल्यू को हमें वन दिखाना है। ठीक है, तो हम एल एच एस ले लेते हैं। Let left hand side, left hand side क्या दिया हुआ है, tan forty eight into tan twenty three into tan forty two into tan sixty seven, यही तो क्वेश्चन दिया हुआ है। हम क्या करते हैं, इसमें फोर्टी एट और फोर्टी टू इनको आपस में एक साथ लिख लेते हैं और टेन ट्वेंटी थ्री और सिक्सटी सेवन वाले को एक साथ लिख लेते हैं। क्या हो इसमें दिख रहा है, इसमें दिख रहा है टेन फोर्टी एट और टेन फोर्टी टू को एक साथ लिखना है और टेन ट्वेंटी थ्री और टेन सिक्सटी सेवन को एक साथ लिखना है। ठीक है, अब इसमें कुछ चेंज करते हैं और इसमें कुछ चेंज करते हैं। जैसे टेन फोर्टी एट दिख रहा है ना, अच्छा टेन फोर्टी एट को ये भी तो लिख सकते हैं, टेन में कोई चेंज ना करो, सिर्फ फोर्टी एट को क्या करो लिख लो नाइन्टी माइनस फोर्टी टू। अगर नाइन्टी से फोर्टी टू सबट्रैक्ट करेंगे तो कितना मिलेगा, फोर्टी एट ही मिलेगा। ठीक है, एक चीज़ हम सारे क्वेश्चंस में देखते हैं कि क्या जो है इन वैल्यूज़ को ऐड करेंगे तो नाइन्टी मिलेगा, तो देखो फोर्टी एट और फोर्टी टू ऐड करेंगे तो नाइन्टी मिलेगा। उसी तरीके से ट्वेंटी थ्री सिक्सटी सेवन ऐड करेंगे तो नाइन्टी मिलेगा, इसीलिए हम इन वैल्यूज़ को एक साथ लिख रहे हैं।
ऊपर वाले क्वेश्चन में भी ऐसा ही कुछ था, इसमें देख रहे थे थर्टी वन था और यहाँ फिफ्टी नाइन था, इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना मिलेगा, नाइन्टी ही मिलेगा। तभी हमने क्या किया था, नाइन्टी से दूसरी वैल्यू को सबट्रैक्ट कर दिया था, वही यहाँ पर भी कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखो टेन फोर्टी एट था तो फोर्टी एट की जगह पर हमने लिखा नाइन्टी माइनस फोर्टी टू, और यहाँ टेन फोर्टी टू जो दूसरा टर्म दिया है इसमें कोई भी चेंज नहीं करेंगे, टेन फोर्टी टू इसको ऐसे ही लिखा रहने देंगे। बाकी जो आगे वाली वैल्यू है दो जिनका एडिशन नाइन्टी आ रहा है उसमें भी एक में चेंज करेंगे। जैसे टेन ट्वेंटी थ्री दिख रहा है तो इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं कि tan ninety minus sixty seven, जो वैल्यू यहाँ ट्वेंटी थ्री दी है हम क्या करेंगे सिक्सटी सेवन को सबट्रैक्ट करेंगे। Tan ninety minus sixty seven क्या होता है, अगर नाइन्टी से सिक्सटी सेवन सबट्रैक्ट होगा तो ट्वेंटी थ्री ही तो मिलेगा। आगे जो है टेन सिक्सटी सेवन दिया ही है, उससे कुछ बोलना नहीं, ठीक है। टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, हमने पढ़ा है टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा होता है, ठीक है। और यहाँ पर टेन फोर्टी टू पहले से दिया ही है, ठीक है। यहाँ पर टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा होता है, तो टेन नाइन्टी माइनस थीटा और थीटा की जगह क्या सिक्सटी सेवन, तो कॉट सिक्सटी सेवन हो जाएगा। डॉट टेन सिक्सटी सेवन पहले से दिया हुआ है। अच्छा, एक चीज़ हमने पढ़ी है कि जो है टेन जो होता है वो कॉट का क्या होता है, अपोजिट ही तो होता है भाई, tan theta equals to one upon cot theta ही तो होता है। तो मतलब ये जो कॉट लिखा है इसको हम वन अपॉन टेन थीटा लिख सकते हैं या इस टेन को वन अपॉन कॉट लिख सकते हैं ना। तो हम क्या करने जा रहे हैं, देखो अब हम इस कॉट फोर्टी टू लिखा है, इसमें कोई चेंज नहीं, कॉट फोर्टी टू को ऐसे ही रहने दो, ठीक है। टेन फोर्टी टू है यहाँ पर, इसको चेंज कर लेंगे किसमें, कॉट में। इसको हम ये भी तो लिख सकते हैं one upon cot forty two, भाई टेन जो है इसको वन अपॉन कॉट में लिख सकते हैं, tan forty two one upon cot forty two लिख सकते हैं। डॉट आगे, ठीक है, कॉट सिक्सटी सेवन है, इसमें कोई चेंज ना करो, इंटू इसको चेंज कर लो, टेन सिक्सटी सेवन है, इसको हम लिख सकते हैं one upon tan sorry cot sixty seven, tan है, टेन को कॉट में चेंज कर लो, कॉट में चेंज करेंगे तो क्या आएगा one upon cot sixty seven. अब देखो कॉट सिक्सटी सेवन नीचे है और ऊपर भी है, कॉट फोर्टी टू नीचे भी है और ऊपर भी है, सब कैंसिल हो गया। जब कैंसिल हुआ तो मिला क्या, यहाँ पर भी वन मिलेगा और वहाँ पर भी वन मिला, क्या मिल रहा है हमें, वन मिल रहा है, यही हमारा तो राइट हैंड साइड था ना। इस तरीके से हमारा left hand side right hand side के इक्वल आ जाएगा और ये क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। दूसरे क्वेश्चन का सेकंड पार्ट दिया हुआ है, दूसरे क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है Cos thirty eight, cos thirty eight into cos fifty two minus sine thirty eight into sine fifty two equals to zero दिया हुआ है। इसको सॉल्व करना है। क्या वैल्यू कह रहे हैं, जीरो प्रूव, जीरो प्रूव करने के लिए कह रहे हैं कि जीरो इसकी वैल्यू, एल एच एस हमारा ये है, इसकी वैल्यू जीरो होगी। ठीक है, हम लोग लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं, let left hand side. Left hand side जो दिया हुआ है उसको एक बार और लिख लेते हैं, cos thirty eight into cos fifty two minus sine thirty eight into sine fifty two, ये वैल्यू दी हुई है। ठीक है, ऐसा करते हैं किसी एक की वैल्यू को चेंज कर लेते हैं, जैसे कॉज यहाँ पर है, कॉज यहाँ पर है, साइन यहाँ, साइन यहाँ, तो एक की ही वैल्यू चेंज करो, या तो इस कॉज की वैल्यू चेंज कर लो या तो इस साइन की वैल्यू चेंज कर लो। ठीक है, क्या करते हैं हम सिर्फ कॉज की वैल्यू को चेंज करते हैं। अच्छा, कॉज को टच ही मत करो, कॉज को कॉज ही रहने दो। ठीक है, सिर्फ चेंज क्या करो, ये 38 दिख रहा है ना, इसको अगर हम 90 से सब्ट्रैक्ट करेंगे, मतलब 90 माइनस फिफ्टी टू लिख दें, भाई 90 से 52 अगर सब्ट्रैक्ट करें तो कितना मिलेगा, 38 ही तो मिलेगा, क्योंकि 52 और 38 का सब एडिशन कितना आता है, 90 ही आता है, तो 90 माइनस फिफ्टी टू कर लेंगे, जिससे मिलेगा क्या, थर्टी, थर्टी एट। और यहाँ पर जो वैल्यू दिख रही है इसको भी चेंज कर लेते हैं, कॉज इसको लिख, क्या लिख सकते हैं, 90 माइनस थर्टी एट लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, भाई 90 से अगर 38 सब्ट्रैक्ट होगा तो कितना मिलेगा, 52 ही तो मिलेगा। ठीक है, तो हमने सिर्फ 38 की जगह पर चेंज किया और 52 की जगह पर चेंज किया, बाकी जो वैल्यू दी, दी हुई है उन्हें हम इसी तरीके से उतार लेंगे, उसमें कोई भी चेंज नहीं करेंगे। अब देखो हमने पढ़ा है कि कॉज 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा ही तो होता है, साइन थीटा ही तो होता है। तो बस इस क्वेश्चन में क्या हो गया, ये जो सॉल्यूशन कर रहे हैं इसमें क्या चेंज हो गया, कॉज 90 माइनस थीटा क्या होगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा अब भाई, cos 90 minus theta, theta की जगह पर क्या है 52, तो साइन 52 हो जाएगा, cos 90 minus theta sine theta, और ये भी cos 90 minus theta sine theta, मतलब इसको लिख सकते हैं, इसको लिख लिया साइन 52, और ये कॉज 90 माइनस थीटा और थीटा की जगह क्या है 38, तो साइन 38 हो जाएगा, और इधर माइनस दिया ही है कि sine 38 degree into sine 52 degree. अच्छा, एक, अब एक चीज़ देखते हैं, यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन है, ठीक है, मल्टीप्लाई डॉट मतलब लगा है तो क्या है, ये दोनों मल्टीप्लाई में है। ठीक है, तो यहाँ साइन 52 है, यहाँ साइन 38 है, तो एक निगेटिव वैल्यू है और एक पॉजिटिव वैल्यू है, ठीक है। तो ये दोनों आपस में जब सबट्रैक्ट हो जाएंगे, वैल्यू साइन 52 चाहे आगे लिखो चाहे पीछे लिखो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये दोनों आपस में अलग एक साथ हैं और ये दोनों एक साथ हैं, ठीक है। तो एक की वैल्यू माइनस है, एक वैल्यू प्लस है, तो दोनों सबट्रैक्ट होके क्या मिलेगा, हमें जीरो मिलेगा। यही हमारा आंसर और यही हमें लाने को उन्होंने बोला था, यही हमारा राइट हैंड साइड। इस तरीके से क्या हो जाएगा, हमारा left hand side right hand side के बराबर आ जाएगा, ठीक है। ये हमारा सेकेंड क्वेश्चन हो गया। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन दिया हुआ है, कह रहे हैं if tan two A equals to cot bracket A minus eighteen degree where two A is an acute angle, find value of A. Question दिया हुआ है tan two A equals to cot A minus eighteen दिया हुआ है और कह रहे हैं ए की वैल्यू फाइंड करो कि क्या आएगी, ठीक है। देखते हैं कैसे करना है। तो क्वेश्चन को लिख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन हमारा है tan two A, tan two A equals to cot A minus eighteen degree, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हमने पढ़ा है टेन और कॉट की अगर बात करें तो एक ही फॉर्मूला हमने इसमें पढ़ा है कि टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, हमारा कॉट थीटा होता है, या कॉट नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है। तो किसी एक की वैल्यू चेंज कर लेते हैं, या तो इसकी वैल्यू चेंज कर लेते हैं या तो इसकी वैल्यू चेंज कर लेते हैं, क्योंकि हमें ए की वैल्यू फाइंड करनी है। तो क्वेश्चन में क्या करना है, कुछ नहीं, बस टेन टू ए है। अच्छा टेन टू ए, यहाँ टेन नाइन्टी माइनस थीटा को कॉट लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो कॉट लिखा हुआ है इसमें कोई चेंज ना करके हम इसमें चेंज करने जा रहे हैं। टेन टू ए है, इसको ये भी तो लिख सकते हैं कॉट नाइन्टी माइनस टू ए, क्योंकि यहाँ पर ये भी तो होता है कि cot ninety minus theta equals to क्या, टेन थीटा भी तो होता है। तो हम ये वाला फॉर्मूला यहाँ अप्लाई कर देंगे। भाई कॉट नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है, और यहाँ टेन टू ए दिया हुआ है तो मतलब cot ninety minus two A equals to tan two A. तो हमने टेन की, अब देखो टू ए की जगह पर तो चेंज हो ही रहा है, नाइन्टी माइनस टू ए हो रहा है, लेकिन टेन को हमने क्या किया, कॉट में कर लिया। अब उल्टा फॉर्मूला हम अप्लाई कर रहे हैं, टेन टू ए को हमने लिख लिया कॉट नाइन्टी माइनस टू ए, क्योंकि कॉट नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है, तभी हमने लिखा कॉट नाइन्टी माइनस टू ए, और इक्वल्स टू इधर पहले से वैल्यू दी हुई है कि cot A minus eighteen degree. एक चीज़ मैंने इसके पहले वाले वीडियो में बताई थी कि अगर इक्वल के इधर भी कोई वैल्यू दी हुई हो और इधर वैल्यू दी हुई हो, वो दोनों सेम हो। जैसे इधर कॉट दिया हुआ है और इधर भी कॉट दिया हुआ है, ठीक है, तो दोनों तरफ कॉट कॉट है, सेम है, तो जो एंगल दिया हुआ है यहाँ पर वो एंगल आपस में दोनों तरफ के क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं। अगर इधर कॉट है इधर कॉट है तो इसे कैंसिल नहीं करेंगे, सिर्फ इधर की वैल्यू इधर के क्या कर देंगे, इक्वल में कर देंगे। जैसे 90 माइनस टू ए यहाँ पर क्या हो जाएगा, 90 minus two A equals to A minus eighteen के इक्वल में हो जाएगा, ठीक है। तो हमने कर लिया, तो कॉट 90 माइनस टू ए और cot A minus eighteen, cot cot हट जाएगा तो 90 minus two A equals to A minus eighteen degree, ठीक है। अब ऐसा करो, ये माइनस की वैल्यू यहाँ टू ए और यहाँ पर इक्वल के इधर ए दिया हुआ है, तो माइनस की वैल्यू इधर भेज दो तो प्लस की हो जाएगी, और इस 18 को ना इधर लेकर आ जाओ, तो जब 90 की तरफ हम इस 18 को लेकर आए तो माइनस का 18 था ना, तो इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा, और इधर ए जो है पहले से ही है, इस माइनस के टू ए को उधर ले जाएंगे इक्वल के तो प्लस का टू ए हो जाएगा, क्योंकि ये निगेटिव है तो उधर जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, और 90 और 18 ये ऐड होगा तो कितना मिलेगा 108, और ये 2 और 1, ये टू ए है, ये ए है, ये कितना हो जाएगा थ्री ए हो जाएगा। 3 क्या है, ए के साथ मल्टीप्लाई है, इधर भेजेंगे तो डिवाइड में हो जाएगा, ठीक है। 3 से डिवाइड करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री नाइन जा थ्री सिक्स जा एट्टीन, ठीक है। तो ए की वैल्यू कितनी मिल गई हमें, 36 डिग्री। यही वैल्यू हमें फाइंड करनी थी, ठीक है, ए की वैल्यू ही तो फाइंड करनी थी। एक बार फिर से इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन में दिया था कि tan two A equals to cot A minus eighteen, और इसमें ए की वैल्यू हमें फाइंड करनी थी। दोनों तरफ इधर टेन था इधर कॉट था, ठीक है। हमने फार्मूला कौन सा अप्लाई किया, एक फार्मूला होता है tan ninety minus theta cot theta और cot ninety minus theta equals to tan theta, ये फार्मूला होता है। हमने क्या किया, टेन को हमने कॉट में चेंज कर लिया, क्योंकि इधर कॉट था इसीलिए कॉट में चेंज किया। कॉट 90 माइनस टू ए क्या होता है, टेन टू ए ही होता है, क्योंकि cot 90 minus theta equals to tan theta. बस कॉट 90 माइनस टू ए इधर हो गया और कॉट ए माइनस एटीन था। अब दोनों तरफ कॉट कॉट दिख रहा है, सिमिलर है, तो इसका जो एंगल दिख रहा है ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो 90 minus two A equals to A minus eighteen. अब ऐसा करते हैं, निगेटिव वैल्यू दिख रही तो हमने इधर भेजकर पॉजिटिव कर लिया, और ये निगेटिव वैल्यू थी इधर भेजकर हमने इसको भी पॉजिटिव कर लिया। ये दोनों ऐड होके इतना हो गया, ये दोनों ऐड होके थ्री ए हो गया, डिवाइड कर दिया और हम लोगों ने अपना आंसर फाइंड कर लिया। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन दिया हुआ है। फोर्थ क्वेश्चन क्या है देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, फोर्थ क्वेश्चन है, कह रहा है if tan A equals to cot B prove that A plus B equals to 90। Question में tan A equals to कॉट बी दिया हुआ है, ठीक है, और कह रहे हैं कि प्रूव करके दिखाओ कि a plus B equals to ninety degree होगा। देखो एक कंडीशन दी हुई है और ये हमें प्रूव करने को उन्होंने बोला है। अब इस वैल्यू को लेके ये वैल्यू दिखा दो या इस वैल्यू को लेकर ये वैल्यू दिखा दो, दोनों तरीके से सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, हम ऐसा कर रहे हैं जो वैल्यू हमें जो कंडीशन दी हुई है ना उस कंडीशन को लेकर चलते हैं और ये प्रूव करके दिखा देते हैं। ठीक है, तो यहाँ दिया क्या है, टेन, हमें वैल्यू क्या दी हुई है, tan A equals to cot B, यही तो दिया हुआ है। ठीक है, अच्छा टेन है, टेन को हम ये भी तो लिख सकते हैं कि टेन को कॉट 90 माइनस ए भी तो लिख सकते हैं, क्योंकि कॉट 90 माइनस ए क्या हो जाएगा, टेन ए ही तो होगा। कॉट 90 माइनस थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है, तो हमने टेन ए की जगह पर कॉट 90 माइनस ए कर लिया। ठीक है, और इधर कॉट बी पहले से ही दिया हुआ है। अच्छा इधर भी कॉट इधर भी कॉट, तो क्या हो जाएगा, इसका एंगल जो होगा वो इसके एंगल के इक्वल में हो जाएगा, तो मतलब 90 माइनस ए जो है वो हमारा बी के बराबर में आ जाएगा। अब ऐसा करो, इस ए को ना इधर भेज दो, जब ए को उधर भेज देंगे तो सिर्फ 90 इधर रह जाएगा और इधर क्या आ जाएगा, ए जो है नेगेटिव है उधर जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा। तो हमें क्या मिल गया कि a plus B equals to ninety degree. यही तो प्रूव करने के लिए उन्होंने कहा था कि a plus B equals to ninety degree लाना है। इस तरीके से ये हमारा प्रूव हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन दिया हुआ है। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, फिफ्थ क्वेश्चन कह रहे हैं if sec four A equals to cosec A minus twenty where four A is an acute angle find value of A. इसमें भी सिमिलर जैसा थर्ड क्वेश्चन था वैसा ही फिफ्थ क्वेश्चन दिया हुआ है। ठीक है, इसको करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा sec four A equals to cosec A minus twenty. ठीक है, इसमें भी ए की वैल्यू फाइंड करनी है, कुछ भी नहीं है, बहुत ही सिंपल है, जैसे कि थर्ड क्वेश्चन है वैसे ही ये क्वेश्चन है। सेक और कॉसेक है। अच्छा सेक यहाँ पर लिखा है ना, तो इसको हम क्या चेंज करके लिख सकते हैं, इसको हम ये भी तो लिख सकते हैं कि कॉसेक 90 माइनस फोर ए, क्योंकि कॉसेक 90 माइनस थीटा क्या होता है, सेक थीटा होता है, तो cosec 90 minus four A equals to sec four A हो जाएगा। इसलिए सेक फोर ए की जगह पर हमने क्या लिख लिया, कॉसेक 90 माइनस फोर ए, और इधर पहले से ही दिया है कॉसेक ए माइनस ट्वेंटी, पहले से ही दिया है। ठीक है, अब देखो इधर भी कॉसेक इधर भी कॉसेक, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, इसका ये पूरा जो एंगल है वो इधर वाले एंगल के इक्वल आ जाएगा। ठीक है, तो हम लिख सकते हैं कि 90 minus four A equals to A minus twenty. अब क्या करना है, जो निगेटिव वैल्यू दिख रही है इसको इधर भेज दो, इधर वाली वैल्यू इधर भेज दो, तो 90 ये 20 था ना, इसको इधर लेकर आ गए तो प्लस का 20 हो गया।
और इक्वल्स टू इधर ए था, ये माइनस फोर ए था, इसको उधर ले जाएंगे तो प्लस का फोर ए हो जाएगा। ये दोनों ऐड होकर वन हंड्रेड टेन और ये हो गया फाइव ए। फाइव क्या है, इसके साथ मल्टीप्लाई है तो इधर भेज देंगे तो डिवाइड में आ जाएगा। तो फाइव से डिवाइड करेंगे तो फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, ए की वैल्यू कितनी मिल जाएगी ट्वेंटी टू डिग्री। यही हमारा आंसर। ठीक है, इस तरीके से फिफ्थ क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। सिक्स्थ क्वेश्चन दिया हुआ है, कह रहे हैं if A B C are interior angle of a triangle A B C so that sine B plus C upon two equals to cos A by two. कह रहे ए बी सी क्या है, एक ट्राइंगल के क्या है, इंटीरियर एंगल है, और उसके बाद शो करो कि sine B plus C upon two equals to cos A by two होगा। ठीक है, इसको करते हैं, क्या क्या दिया हुआ है थोड़ा लिख लेते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है, क्वेश्चन में बोला गया है कि A B C are interior angle, interior angle of triangle. ठीक है, कौन सा ट्राइंगल होगा भाई, यहाँ पर कौन सा ट्राइंगल अप्लाई होगा, क्योंकि TRIGONOMETRY है तो राइट एंगल ट्राइंगल आता है। ठीक है, हमने बना लिया। और ए बी सी कह रहे इंटीरियर एंगल है, ठीक, तो हमने एक को ए दे दिया, एक को बी दे दिया, सी दे दिया। कौन सा नाइन्टी है उन्होंने नहीं दिया, कोई बात नहीं, हमने ऐसे ही ले लिया, इससे कोई बोलना नहीं, बस इतना हो गया। अब इसके बाद में जो कंडीशन दी हुई है, कंडीशन शो क्या करना है, अरे शो करो कि sine B plus C upon two equals to cos A by two. ये क्या है, हमें प्रूव करके दिखाना है। ठीक है, इतना प्रूव करके दिखाना है। ठीक है, अच्छा एक कंडीशन होती है, कंडीशन क्या होती है कि सम जो होता है, जैसे ट्राइंगल है, सम ऑफ ऑल एंगल, जो भी ये एंगल दिए हैं इनका अगर सम किया जाए तो कितना होता है, ट्राइंगल के सारे एंगल्स का सम कितना होता है, वन एट्टी होता है ना। तो बस वही कंडीशन अप्लाई करेंगे, sum of all angle of triangle equals to कितना होता है, वन एट्टी डिग्री होता है। भाई सारे एंगल्स का सम जो है ट्राइंगल का होता है वो कितना, वन एट्टी होता है। और एंगल कितने हैं, तीन ही तो है, ए बी सी तीन ही तो है, तो मतलब A plus B plus C ये किसके इक्वल हो जाएगा, वन एट्टी के हो जाएगा। A plus B plus C तीनों एंगल्स का सम कितना हो गया, वन एट्टी। ठीक है, इसको सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व क्या करना रह गया है, देखो क्वेश्चन में बी प्लस सी एक तरफ है और ए बाई टू एक तरफ है। ठीक है, B plus C upon two एक तरफ है, ए बाई टू अलग एक तरफ है। तो क्या करेंगे, बी प्लस सी को इधर ही रखो, बी प्लस सी को इधर ही रखो, ए को उधर भेज दो, मतलब वन एट्टी माइनस ए कर लो। भाई ए इधर प्लस है उधर भेजेंगे तो माइनस हो जाएगा। ठीक है, अब क्या करना है, इसके बाद देखो अपॉन में टू है तो क्या करो, दोनों तरफ डिवाइड कर दो, डिवाइड बाई टू। हम दो से क्या कर रहे हैं, दोनों तरफ डिवाइड करें, ऑन बोथ साइड।
बी प्लस सी था, डिवाइड कर दिया, और इधर 180 माइनस ए था, इसको भी हमने डिवाइड कर दिया। ठीक है, अब देखो यहाँ पर दिया है b plus c upon two, ठीक है। अच्छा 180 माइनस ए बाई टू दिया हुआ है, ऐसा करते हैं यहाँ निगेटिव का साइन है, दोनों को अलग अलग डिवाइड, इनको अलग अलग कर लेते हैं। 180 अपॉन टू माइनस ए अपॉन टू, हमने इन दोनों को अलग अलग कर लिया। टू से इसे डिवाइड करेंगे तो टू नाइन जा एट्टीन, ठीक है, नाइन्टी आ गया। इसको लिख सकते हैं b plus c upon two equals to, इसको लिख सकते हैं ninety minus A by two, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, अब ऐसा करो दोनों तरफ साइन ले लो। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, देखो क्वेश्चन में दिया है साइन बी प्लस सी, तो यहाँ पर साइन बी प्लस सी ही तो लाना है, तो भाई साइन एक ही तरफ थोड़ी ना लेंगे, साइन तो दोनों तरफ लेना पड़ेगा। तो हम क्या कर रहे हैं, दोनों तरफ साइन ले रहे हैं, तो taking sine on both side, दोनों तरफ हम साइन लेने जा रहे हैं। तो यहाँ जब हमने साइन लिया तो साइन क्या हो जाएगा, b plus c upon two हो जाएगा, ठीक है। और इधर भी साइन लेंगे तो क्या हो जाएगा, sine 90 minus A by two हो जाएगा। भाई दोनों तरफ साइन लिया तो sine b plus c by two, और इधर लेंगे तो sine 90 minus A by two हो जाएगा, ठीक है, इतना हो गया। अच्छा अब एक चीज़ देखो, साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, हमने पढ़ा है कि साइन 90 माइनस थीटा जो होता है वो क्या होता है, कॉट थीटा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या क्वेश्चन में दिया था कि sine b plus c by two equals to, इधर था हमारा sine 90 minus A by two था ना, तो sine 90 minus theta cos theta, ठीक है। तो साइन 90 माइनस थीटा की जगह क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा लिख सकते हैं ना। तो मतलब sine b plus c by two equals to, इसको लिख सकते हैं cos A by two, sine 90 minus theta, theta की जगह क्या है ए बाई टू, तो कॉस थीटा तो कॉस ए बाई टू। इस तरीके से हमें क्या मिल गया, ये वैल्यू हमें मिल गई, ठीक है। और यही वैल्यू हमें प्रूव करके लानी थी। प्रूव करके क्या लाना था, sine b plus c by two equals to cos A by two, और वही वैल्यू यहाँ पर हमें मिल गई कि sine b plus c upon two equals to cos A by two. यही हमारा आंसर। इस तरीके से सिक्स्थ क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाएगा। सेवेंथ क्वेश्चन दिया हुआ है, कह रहे हैं express sine 67 plus cos 75 in terms of trigonometric ratio of angle between 0 degree and 45 degree.
क्वेश्चन में साइन 67 और कॉस 75 दिया हुआ है और इन वैल्यूज़ को ना क्या करना है, जीरो और 45 की टर्म में लाकर क्या है, जीरो और 45 के मिडल के टर्म में लाकर दिखाना है, उसके बीच की वैल्यू में लाकर दिखाना है। तो क्वेश्चन जो दिया है उसको लिख लेते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन है sine 67 plus cos 75, ये वैल्यू दी हुई है। हमें जीरो और 45 के मिडल की वैल्यू में इन्हें लिखना है। कैसे लिखेंगे? अच्छा, साइन 67 है ना, साइन को ये भी तो लिख सकते हैं कि आ, साइन को साइन ही रहने देते हैं, ठीक है। 67 को हम लिख सकते हैं 90 माइनस ट्वेंटी थ्री, साइन को साइन ही रहने दो, 67 को लिख लो 90 माइनस ट्वेंटी थ्री। भाई 90 से अगर 23 सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना मिलेगा, 67 ही तो मिलेगा, ठीक है। तो हमने लिख लिया साइन और 90 से 23 सिर्फ 67 को इस फॉर्म में लिख लिया, ठीक है। प्लस आगे जो दिया हुआ है कॉज को ऐसे ही रखो, कॉज में कुछ चेंज मत करो। 75 को हम लिख सकते हैं 90 माइनस फिफ्टीन डिग्री, 90 से अगर 15 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना मिलेगा, 75 ही तो मिलेगा, ठीक है। अब हमने एक फॉर्मूला पढ़ा है कि साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है, और कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है। यही तो फॉर्मूले हम दोनों हम लोगों ने पढ़े हैं। तो साइन 90 माइनस थीटा दिख रहा है और यहाँ कॉस 90 माइनस थीटा दिख रहा है, तो साइन 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा, कॉस थीटा हो जाएगा, और प्लस कॉस 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा। थीटा की जगह पर यहाँ क्या है 15 और यहाँ थीटा की जगह क्या है 23, तो sine 90 minus theta cos theta, cos 90 minus theta sine theta, और थीटा की जगह 23, यहाँ थीटा की जगह 15। और उन्होंने बोला था कि जो ये क्वेश्चन है साइन 67 और कॉस 75, इसको ना 0 डिग्री और 45 डिग्री की मिडल की वैल्यू में लिखकर दिखाओ क्या आएगा। तो हमारा आ तो गया, इसको हम पहले लिख लेते हैं कि sine 15 degree plus cos 23 degree. तो यही क्वेश्चन क्या है, किसकी फॉर्म का है, इसकी फॉर्म का है। इस बड़े से क्वेश्चन को बड़ी सी वैल्यू जो 67 75 थी उसकी, उसको छोटी सी वैल्यू 15 और 23 में हमने लिख लिया, यही हमारा आंसर हो जाएगा। और इस तरीके से ये एक्सरसाइज आप लोगों की ख़त्म हो जाती है।